हेलो एवरीवन, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel S good life में। सुबह का टाइम है और यहाँ पे मैं बना रही हूँ लंच, क्योंकि हमारे यहाँ पे लंच सुबह ही बन जाता है मतलब इतनी जल्दी नहीं। तो लंच बनाने की तैयारी हो रही है और लंच में बनने वाली है आज अरवी की सब्ज़ी। तो अरवी को मैंने हल्का सा बॉयल कर लिया है, बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं किया, नहीं तो फिर ना वो बिल्कुल मतलब मसी मसी सी हो जाती है और छील के फिर इसको इस तरह से कट कर लिया है। तो अरवी की सब्ज़ी बनेगी और साथ में बनेगी रोटी या पराठे, जो भी सबकी इच्छा होगी। और भी मैंने कट कर ली है और बस अब तैयारी करते हैं तड़के की। कुकर में मैंने ऑयल चढ़ाया है और गर्म होने के बाद फिर उसमें डाल दिया है अजवाइन और प्याज, जिसको मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। और मैं सिर्फ़ अजवाइन में ही अरवी को छोंकती हूँ मतलब जो तड़का होता है वो अजवाइन के साथ ही बनाती हूँ, जीरा वगैरह मैं इसमें यूज़ नहीं करती। अरवी ना अजवाइन में ही छोंक के अच्छी लगती हैं। यहाँ पे प्याज हमारी गोल्डन हो गई है, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। सारे मसाले ऐड करने के बाद अच्छे से इसको एक बार मिक्स कर दूँगी। इस तरह से मिर्ची जैसे ऑयल में मिक्स करते हैं ना तो कलर बहुत अच्छा आता है। फिर इसमें डाल दिया है टमाटर, हरी मिर्च का पेस्ट, अदरक वगैरह मैं अरवी में यूज़ नहीं करती हूँ, फ्लेवर चेंज हो जाता है। तो खाली अजवाइन के फ्लेवर के साथ अरवी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है और बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं ये सब्ज़ी बना रही हूँ। नमक ऐड कर दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छे से इसको मिक्स करूँगी और थोड़ा सा मसाले को पकने के लिए छोड़ दूँगी कवर करके। तो ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाला अच्छे से भुन गया है। यहाँ पे ऐड कर दूँगी इसमें मैं गरम मसाला इसी टाइम पे। और देखिए बहुत ही अच्छी सी ये ग्रेवी बन गई है, मतलब मसाला भुन चुका है और सिंपल सी ग्रेवी है। इसके साथ हम आलू भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। तो मैं यहाँ पे अरवी इसमें ऐड कर दूँगी। और कुकर में इसलिए बना रही हूँ, आप बोलोगे कि अरवी भी बॉयल है और फिर भी कुकर में बना रही है। अरवी मैंने बहुत ही हल्की सी बॉयल करी है, वो क्यों करी है, मैं कच्ची भी बना लेती, लेकिन उससे ना फिर कच्ची अगर मैं अरवी छीलती हूँ तो वो मेरे हाथों में हो जाती है खुजली। तो खुजली होने किससे बचने के लिए इसको मैं हल्का सा बॉयल कर लेती हूँ और बस एक सीटी अब आएगी, एक मैंने पहले लगवाई थी, तब तक अरवी हमारी तैयार हो जाती है, एक से दो। तो लिड लगा के दो सीटी आ जाएँगी, अरवी हो जाएगी झटपट बन के तैयार। तब तक मैं आटा वगैरह अपना लगा के तैयार कर लूँगी, क्योंकि थोड़ा सा ना सुबह जल्दी होता है, ये ऑफिस जाते हैं लंच वगैरह लेके, तो सुबह जल्दी जल्दी करना पड़ता है। और मैं कुछ भी नहीं बना रही हूँ, सिंपल अरवी की सब्ज़ी और रोटी बनाऊंगी, पराठे भी नहीं बना रही हूँ। पराठे आजकल बहुत कम बन रहे हैं, सबने मना किया हुआ है पराठे। कई बार डेली भी बनते थे लेकिन अब छोड़ दिए हैं पराठे बनाने। अब पहले पापा के लिए मैं पराठे बनाती थी, लेकिन अब रोटी ही ले रहे हैं पापा भी, और रोटी सही भी है, पराठे नुकसान करते हैं डेली।
तो आटा वगैरह लगा के रख दिया था मैंने और यहाँ पे देखिए अरवी की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं, बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं। तो इस तरह की मैं अरवी की सब्ज़ी बनाती हूँ बिल्कुल ईजी तरीके से, एकदम सिंपल। ये देखिए बहुत ही टेस्टी। तो बस यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इनके लिए सबसे पहले, ठंडी हो जाएगी। और पिछली बार ना वो कमेंट आए थे, कोई बोल रहा है कि डायबिटीज़ में अरबी नहीं खाते हैं, कोई बोलता है खानी चाहिए, तो मुझे तो नहीं पता, अरबी तो खा लेते हैं, आलू का परहेज होता है डायबिटीज़ में, लेकिन अरबी का तो मुझे नहीं पता। तो अरबी मैंने ठंडी होने के लिए रख दी थी और जल्दी जल्दी अब मैं सेक रही हूँ यहाँ पे फुलके। ये तो पराठे बिल्कुल नहीं खाते हैं, एक दिन चल जाता है संडे के दिन अगर घर में होते हैं। और आजकल तो फेस्टिवल सीज़न चल रहा है तो काम सब जगह ही ज़्यादा है, ऑफिस में भी काम ज़्यादा है, तो संडे भी जो है इन्हें ऑफ नहीं मिल रहा है। तो संडे को भी चले गए थे इस बार, तो इस बार नहीं पता कब संडे और कब मंडे। तो खाना पीना हो गया था और मैंने काम भी सारा ख़त्म कर लिया है। आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक रेसिपी या नुस्खा, जो भी आप बोलना चाहें, और ये ख़ास नज़ले के लिए, जुकाम के लिए, खांसी के लिए होता है। तो सर्दी में स्पेशल है ये बहुत ज़्यादा, और इसका कोई ऐसा वो नहीं है कि इसको कोई खाएगा कोई नहीं खाएगा, तो सब इसको आराम से ले सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ये मिश्री ली है, डली वाली जो मिश्री होती है। आप चाहे मीठा कुछ भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इनको डायबिटीज़ है तो इसके लिए मैं ये मिश्री लेती हूँ और ये ना आ, कम ही लूँगी, तो मतलब मीठे की वजह से। बाकी मीठा आप इसमें कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। चने हैं, काली मिर्च है, सफ़ेद मिर्च है, अखरोट हैं, बादाम हैं, तो ये इस नुस्खे के लिए हमें चाहिए। अखरोट कोई ज़रूरी नहीं है, आप खाली बादाम डाल सकते हैं। और ड्राई फ्रूट आप नहीं भी डालना चाहते तो वो भी कोई वो नहीं है कि ये ज़रूरी डालने हैं। थोड़ा सा जो है इसको रिच बनाने के लिए मैंने ये ड्राई फ्रूट ऐड किए हैं, थोड़ा टेस्ट भी अच्छा आता है। नहीं तो आप ये काली मिर्च, सफ़ेद मिर्च और ये चने हैं भुने हुए, जिनके छिलके बहुत ही कम बचे हुए हैं, छिलके ज़्यादा उतरे हुए हैं, तो इस तरह के चने लें। तो इसके साथ भी इस नुस्खे को बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। एकदम से इसका असर होता है। अगर आपको खांसी है, पुरानी खांसी हो रही है, नज़ला हो रहा है, नहीं जाता है, तो आपको पता ही है काफ़ी टाइम से मुझे नज़ला चल रहा था, तो ये नहीं था। गर्मी में मैं इसको यूज़ नहीं करती करती हूँ, सिर्फ सर्दी में करती हूँ।
तो बस टाइम नहीं लग रहा था तो आज मैंने इसके लिए टाइम निकाला है और इनको ना ये डायबिटीज़ में अच्छा रहता है, थोड़ा हेल्दी भी होता है और नज़ला तो सबको रहता ही है सर्दी के मौसम में और ख़ासकर हमें तो हो ही रहा है बहुत दिनों से तो उसमें ये बहुत फ़ायदे का है। तो यहाँ पे देखिए कुछ मैंने पीस लिया है और इसको छानने का कोई भी हमें वो नहीं है कि इसको छानना पड़ेगा क्योंकि बारीक अच्छे से फाइन पिस गया है तो मैंने निकाल लिया है। और चने की क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं थोड़ा एक बारी ज़्यादा ले रही हूँ क्योंकि इतना टाइम मुझे नहीं मिलता है कि मैं जल्दी जल्दी इसको कर लूँ। तो एक बार ही मैं इसको जार में भर के रख दूँगी। तो ये बचा हुआ जो भी हमारे ड्राई फ्रूट हैं, चने हैं, वो सारे मैं इसमें ऐड कर लूँगी। और एक एक चम्मच मैंने यहाँ पे फिर से मिर्ची की डाल दी है। ब्लैक पेपर, वाइट पेपर दोनों मैंने इसमें एक एक चम्मच लिया है क्योंकि चने की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है, नहीं तो एक चम्मच काफ़ी होगा। वो अपने तीखे के हिसाब से आप कर लीजिएगा, जिस तरह भी आपको तीखा खाना पसंद हो, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा तीखा भी नहीं रहेगा और बहुत मतलब ऐसा भी नहीं रहेगा कि इसमें थोड़ा सा भी तीखापन ना लगे। तो ये है मिश्री। तो ऐसे तो ये टूटने वाली नहीं थी, इसको मुझे तोड़ना पड़ा था बेलन से इस तरह से। और मैं कोशिश कर रही थी यहाँ पे प्लेट में तोड़ने की, तो वो नहीं टूट रही थी, तो उसको नीचे ही मुझे करना पड़ा। थोड़ा सा यहाँ पे हो तो गया है, काम मेरा फैल गया है, लेकिन ये टूट जाएगी, नहीं तो बहुत हार्ड होती है, कहीं मिक्सी ना टूट जाए, मतलब इसके जो ब्लेड है ना वो ना टूट जाए। तो इसलिए इसको मैं छोटा छोटा करके यहाँ पे डाल लूँगी। और ये अदरक कूटने वाली है, उससे मैंने कर लिया है। तो आप अपने हिसाब से इसमें जो छोटी मिश्री है वो पीस सकते हैं, चीनी भी थोड़ी पीस सकते हैं, या फिर बूरा आता है जिसको कुछ लोग तगार बोलते हैं, हमारे यहाँ तो बूरा बोला जाता है, वो इसमें ऐड कर सकते हैं। या फिर सबसे जो अच्छी चीज़ है वो है खांड। अगर आपको देसी खांड कहीं मिलती है तो वो आप इसमें डाल लीजिए। तो यहाँ पे मिश्री भी पिस गई है और इसमें बहुत ज़्यादा ये मीठा मतलब बहुत ही कम होने वाला है, मीठा नहीं होगा इससे। तो यहाँ पे मैं सारा एक जगह कर लूँगी बड़े से बर्तन में। देखिए सारा कर लिया है एक जगह और वो मिश्री वाला भी, तो इसको मैं अच्छे से कर लूँगी मिक्स। और अगर मुझे लगेगा, अभी तो ये फीका ही है, इसमें कुछ भी मतलब बहुत ज़्यादा मिठास नहीं आई है, इनके लिए तो ये बिल्कुल ठीक रहेगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मीठा नहीं लेते हैं। हाँ, अगर अपने लिए हमें अच्छे से मीठा बनाना है तो इसको और मीठा हम इसमें डाल सकते हैं। बूरा मैं इसमें डाल लूँगी, लेकिन ये देखिए अभी नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा मतलब बादाम है ना इसमें और अखरोट है, तो अखरोट का जो ऑयल होता है वो काफ़ी ये मतलब ऐसा हो गया है जैसे हमने इसमें कुछ ऑयल डाला हो। बादाम में भी होता है और अखरोट में भी होता है, तो उससे ये थोड़ा सा मतलब वो नहीं रहता सूखा सूखा सा। तो ड्राई फ्रूट इसमें मैंने थोड़े से डाले हैं, नहीं तो आप खाली चने भी मिर्ची के साथ कर सकते हैं, ये भी बहुत फ़ायदे के हैं। और ऐसा नहीं इसको कोई बड़ा ही खाएगा, इसको बच्चे भी एक दो चम्मच ले सकते हैं। और इस तरह से मैं इसको जार में भर के रख लूँगी।
और इसको आप दूध के साथ लें, ज़्यादा बेटर है। सुबह एक गिलास दूध लें या रात को सोने के मतलब सोते टाइम एक गिलास दूध लें तो उसके साथ दो चम्मच, एक चम्मच जितना भी आपका मन हो उतना इसको ले सकते हैं। दो चम्मच से ज़्यादा तो खैर इसको कोई ले नहीं पाएगा, तो एक से दो चम्मच आप इसको ले लें। लेकिन हमारा थोड़ा उल्टा होता है, हम इसको सुबह लेते हैं और वो भी चाय के साथ, हम दूध के साथ नहीं लेते। लेकिन दूध, अगर आप सुबह दूध पीते हैं तो दूध के साथ लें, बहुत ही अच्छा देसी नुस्खा है। नज़ले को आपके दूर भगा देगा और खांसी वगैरह नहीं होने देगा सर्दी के सीज़न में। बहुत ही अच्छी चीज़ है, आजमाया है काफ़ी सालों से, बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट रहता है। तो आज तो मैंने टाइम निकाल के बना ही लिया। और ये मेरी मिर्ची रखी हुई थी जो अभी मैंने यूज़ करी हैं, तो इनको मैं साथ साथ यहाँ पे पीस रही हूँ। काली मिर्ची है, सफ़ेद मिर्ची है, तो इसका काम भी मेरा साथ साथ हो ही गया। और ये जो मिर्ची हैं ये सर्दी में यूज़ होती ही रहती हैं, गर्मी में इतना यूज़ नहीं होता है सफ़ेद मिर्ची काली मिर्ची का, लेकिन सर्दी के सीज़न में काफ़ी होता है। तो साथ साथ मैंने ये काम भी कर दिया है। और अब बारी आ चुकी है किचन क्लीन की। थोड़ा सा ना नीचे का किचन तो मेरा हो गया था, जो धुलाई वगैरह का काम था, लेकिन ऊपर का किचन मेरा रह गया था, जो कबड़ वगैरह साफ़ करने थे, तो वो मैंने आज किए हैं। और ये मैं इस वीडियो में नहीं ले रही हूँ, वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो जो भी मेरा पूरा काम है वो मैं दूसरी वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और वो दूसरे चैनल पे जाएगी, हरिद्वार फैमिली ब्लॉग पे, तो आप वहाँ पे देखिएगा। कबड़ वगैरह मैंने सारे साफ़ कर लिए हैं अंदर से और सामान भी सारा अच्छे से साफ़ करके लगा दिया है, लेकिन वो मैंने दूसरी वीडियो रिकॉर्ड करी है। क्या हुआ, ये मैं एक ही वीडियो कर रही थी मतलब पूरी, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ी बैठ रही थी, तो फिर मैंने दो पार्ट में इसको कर दिया है, दो वीडियो बना दिए हैं। तो इस पर मैं यही बस यहाँ तक का ही पार्ट डाल रही हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आज का जो मैंने रेसिपी आपके साथ शेयर करी है वो अच्छी लगी हो तो तब भी लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और ये नुस्खा ऐसा है, आप इसको शेयर कर दीजिएगा, पता नहीं किसके काम आ जाए। बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत ही अच्छी देसी दवाई, मतलब कुछ भी आप इसको बोल सकते हैं। और ऐसा कोई परहेज़ नहीं है कि इसको ये नहीं खाएगा वो नहीं खाएगा, क्योंकि काली मिर्च है, सर्दी में सब लेते ही हैं, तो बहुत अच्छा है। चलिए तो अब दीजिए इजाज़त, मिलूँगी आने वाले प्यारे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.